मुँ में राम बगल में छुरी हिंदी का ये मुहावरा ऐसे दोगले लोगों की पोल खोलता है जो एक तरफ तो आपके हमदर्धोने की शेकी बगारते हैं और दूसरी तरफ आपका गला काटने के लिए तैयार रहते हैं दलितों, पिछडों और आदिवासियों के मामले में बीजेपी का भी यही चरित्र है बुदवार को पीएम मोदी ने नई कैबिनेट बनाई और उसमें चुन-चुन कर दलितों पिछडी जातियों से मंत्री भर लिये कुल 27 OBC मंत्री बनाए गए हैं ऐसा करके पीएम मोदी ने यही संदेश देना चाहा कि कैसे बीजेपी OBC की सबसे बड़ी हितैशी पार्टी है लेकिन असल में खेल कुछ और ही चल रहा है बीजेपी ने बुदवार को OBC के मंत्री बनाए और अगले ही दिन यानि शुक्रवार को OBC का हक मार लिया दरसल मदरास हाई कोर्ट में बीजेपी ने तमिलनाडू सरकार के उस फैसले का विरोध किया है जिसमें मेडिकल एंटरेंस एक्जैम नीट के प्रभाव के अध्यन की बात कही गई है और OBC आरक्षन को लागू करने की मांग की जा रही है मोदी सरकार ने मदरास हाई कोर्ट में बाकाइदा एफिडेविट दे कर काहा है कि नीट में OBC आरक्षन पर तमिलनाडू सरकार की बनाई जस्टिस एक के रंजन कमेटी गैर जरूरी और अवैद है कमेटी को दिये गए निर्देश ना सिर्फ सुप्रीम कोट की स्थिती और विशेशाधिकार के खिलाफ हैं बल्के एक निर्थक परियास भी हैं क्योंकि सुप्रीम कोट की ओर से घुशित किये गए कानून सभी पदाधिकारियों पर लागू होते हैं नीट यानि National Eligibility का मेंटरेंस टेस्ट में फिलाल OBC आरक्षन लागू नहीं है। नीट के तहत ओल इंडिया कोटा में OBC छात्रों को मेडिकल की पढ़ाई के लिए आरक्षन नहीं दिया जा रहा। तमिलनाडू सरकार की मांग है कि या तो OBC को आरक्षन मिले या फिर नीट को ही खत्म कर दिया जाए और राज्यों को अधिकार मिले कि वो मेडिकल की पढ़ाई में किसको कितना आरक्षन देंगे। तमिलनाडू की स्टालिन सरकार ने 10 जून को जस्टिस एके राजन कमिटी बनाई थी। कमिटी का काम है कि उसे ये पता लगाना है कि नीट का क्या प्रभाव पड़ा है और तमिलनाडू सरकार नीट में OBC आरक्षन लागू करना चाती है। लेकिन स्टालिन सरकार के इस फैसले के खिलाफ तमिलनाडू बीजेपी के स्टेट सेकरेटरी के नागराजन मदरास हाई कोट पहुच गए और इसका विरोध किया। यानि बीजेपी ने खुले तोर पर OBC आरक्षन का विरोध किया है। नागराजन की PIL के जवाब में मोदी सरकार ने कहा कि तमिलनाडू सरकार की कमिटी गलत है गैर जरूरी है। नीट में OBC आरक्षन का मसला फिलाल सुप्रीम कोर्ट में लंबित है लेकिन वहाँ भी मोदी सरकार OBC का हक मारने की कोशिश कर रही है। मोदी सरकार का कहना है कि अगर सुप्रीम कोर्ट नीट में OBC को आरक्षन दे देता है तो ठीक है हम नहीं देंगे। लेकिन वहीं EWS यानि सवर्न आरक्षन के मामले में मोधी सरकार ने मामले को सुप्रीम कोड तक जाने ही नहीं दिया, बलकि पहले ही EWS आरक्षन को नीट में लागू कर दिया, लेकिन OBC के मामले में BJP दोगली नीती अपना रही है। हिंदुत्व का जंडा उठाने वाले OBC समाज को ये दोगलापन समझना होगा। एक अनुमान के मुताबिक नीट में OBC को आरक्षन नहीं मिलने से OBC समाज के करीब 11,000 कैंडिडेट डोक्टर नहीं बन पाए, यानि ये 11,000 कैंडिडेट डोक्टर बन सकते थे, लेकिन अगर O में 27 OBC मंतरी बनाए हैं, तो सिर्फ ये गलत फैमी होगी क्योंकि खुद सौगोशित OBC प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के राज में OBC का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। जजों को राज्य सबा तो भेज देती है, लेकिन ये सवाल नहीं उठाती कि वहाँ OBC के जज क्यों नहीं है। इसदी आरक्षन लागू किया था, लेकिन कोर्ट ने उस पर रोक लगा दी। तब से शिवराज सरकार OBC आरक्षन के पक्ष में ठोस दलील तक नहीं पेश कर रही। यानि हर जगे BJP OBC को निप्टाने में लगी हुई है। OBC के अधिकारों की गैरेंटी के लिए लंबे समय से जातिवार जनगनना की मांग हो रही है। लेकिन मोदी सरकार 2011 के जातिवार जनगनना की आंकडे दबा कर बैट गई है। वरिष्ट पत्रकार दिलिब मंडल की इस पोस्ट से आपको ये बात समझने में और आसानी होगी। दिलिब मंडल लिखते हैं। OBC को अपनी जाति के नेता का चहरा चमकता देखना है। उनको मोदी जी ने दे दिया। सवर्णों को नोकरी, उत्सिक्षा, बैंक लोन, सप्लाई का ठीका वगेरे चाहिए वो उन्हें दिया जा रहा है। साथ में सवर्णों को ये भरुसा भी दिया गया है कि हर मंत्री के सिर पर RSS का एक परभारी रहेगा, कोई सामाजी गड़बडी नहीं होगी जिसको जो चाहिए वो दिया जा रहा है। इसलिए ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है कि हमारी जाती के आदमी को मंत्री बना दिया गया क्योंकि भागवत के OBC और फूले शाहू अंबेटकर के OBC में बहुत फर्क है। क्या उसी तरह से उसके मंत्री भी यही काम करेंगे।